आईलो गैस ाज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जह मारा B.O T3 5G घाया है तो B.O T3 5G घाया कर कैसे अधन्य फोन में आप डबल टाप 2 स्क्रीन अफशन को कैसे बंद कर सकतें और डबल टाप 2 सैटेंग narrator को आप कैसे बंद कर पाएंगे B.O T3 Light 5G घाया कर तो आज हम बताने वाले हैं कि Double Tap to Screen Options का on करके कैसे यूज़ कर सकता है और स्क्रीन को कैसे on-off कर पाएंगे Double Tap करके BeWalk T3 Lite 5G Phone में तो आज हम बताने वाले हैं कि Double Tap to Screen Options का on-off कैसे करें तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मारे चैनल को like करें, subscribe करें साथ में बैल आइकन दबाने ना भूलें तो आइकन शोर हैं जिसमें स्वाइब करना है स्वाइब करती सैटिंग्स पे चले आना है, क्लिक करते ही फॉन की सैटिंग्स से अपन हो जाएगी तो आप कैसे Double Tap to Screen Options को बंद गर सकते हैं, आप कर सकते हैं स्वाइब करते हैं, तो बताने वाले तो आप देख सकते हैं कि आइकन सैटिंग्स शोर है, जिसमें से आपको Shortcut Access Ready पे जाना है, जिसके Shortcut Access Ready पे जाकर आप अपने फॉन में आप कर सकते हैं, और कर पाएंगे उस्क्रीन का ओन भी कर सकते हैं, से लिए Smart Moons पे जाना है, तो Smart Moons पे जाकर Double Tap to Screen Options को On Off कर सकते हैं, सिंपली बस आपको इस पे जाना है, और जब आप इसको On कर देंगे तो On करते हुए दबल टैप to Screen Options On हो जाएगा, जिसका आप यूज कर सकते हैं, और अपने स्क्रीन को इस तरही से Double Tap करके आप On कर सकते हैं, और डबल टैप करके Off भी कर सकते हैं, तो इस तरही से Double Tap to Screen Options को On-Off कर सकते हैं, और इसका यूज भी कर पाएंगे अपने फोन में जिसका यूज कर सकते हैं, तो आपको वीडियोस लहीं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ में बैल आइकन दवानन, ना भूले, थैंक्यू, नेक्स्ट वीडियो के लिए तो जा करें